दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आज की इस कलास्त में हम बात करने वाले हैं गौथिक की गौथिक जो की स्कूल लेक्चरर की तियारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं या स्कॉलर हैं उनके लिए स्कूल, लेक्चरर, एक्जाम की अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो आपके syllabus में literary forms हैं कुछ और literary forms में कौन-कौन सी literary form है allegy है इसमें, epic है इसमें, ठीक है और आपका sonnet है इसमें, इसके अलावा आपके syllabus में है ode इसके अलावा आपके syllabus में है ballad इसके अलावा आपके syllabus में है allegory और इसके अलावा 1, 2, 3, 4, 5, 6 और gothic दोस्तों ये साथ literary form आपके school lecturer exam में पूछी जाती है तो इससे पहले के वीडियो में हमने allegy के उपर discussion कर लिया है epic, sonnet, odd, ballad और allegory तो आपने दोस्तों ये वीडियो नहीं देखे हैं तो short वीडियो हैं जरूर देखें एक बार जाकर इनको और आज की इस class में हम बात करने वाले हैं gothic किसकी बात करेंगे gothic ये gothic क्या होता है और gothic word कहां से लिया गया है इसकी बात करेंगे the word gothic originally referred to the gothers ये gothers क्या है gothers है early germanic tribe Germany की एक tribe थी gothers वहां से इस word gothic को लिया गया है और gothic novel is general of fiction fiction का एक प्रकार है ये fiction साहिद्य में आता है English literature में fiction आता है तो fiction का एक प्रकार है gothic novel Horace Walpole first introduced the gothic word gothic word gothic Horace Walpole जो व्यक्ति थे इन्होंने सबसे पहले इस word gothic से हमें introduce कराया था परिचित करवाया था Gothic is combination of horror and romance इस gothic novel में horror होता है और romance होता है यानि horror और romance का misran होता है इस gothic novel में और it is a story of terror and suspense horror and यहाँ पर इन चीजों को focus करना है horror and romance होता है साथी यहाँ पर terror और suspense जो होता है इन gothic novel में हमें देखने को मिलता है ज्यादा तर इसकी setting जो होती है old casual एक पुराने किल्ले के अंदर मानी जाती है कोई पुराना किल्ला होता है उसके अंदर इसकी setting को दिखाया जाता है Gothic novel बहुस पॉपुलर in second half of 18th century and early 19th century गोथिक जो नोवल थे वो परसिद कब हुए थे अठारवी श्तापदी के अंत में और 19th century श्तापदी के प्रारभ में गोथिक नोवल जो थे वो ज्यादा परसिद हुए थे तो इस छोटा सा एक वीडियो है जिसमें हमने literary form गोथिक के बारे में जाना है यहाँ पर आपको दो तीन बात नियाद रखने है कि गोथिक जो है गोथस वर्ड से लिया गया है और गोथस वर्ड जो है एक जर्मनिक ट्राइब का नाम था जर्मनिके एक परजाद्दी थी वहाँ से इस वर्ड को लिया गया था और यह गोथिक नोबल जो है वो fiction का एक जेनर बानते हैं हम इसको सबसे पहले Horace Wallfall ने हमें इस गोथिक वर्ड से इंट्रोड्यूस कराया था गोथिक में combination होता है कि इसका horror और romance का और इसमें terror और suspense होता है आतंक होता है थोड़ा संधे होता है और ज़्यादतर पुराने किल्ले में इसको जो है दिखाते हैं पुराने किल्ले के अंदर इसकी setting को दिखाया जाता है गोथिक नोबल जो होता है उसकी popularity की बात करें हम तो यह 18 स्तापदी के second half में यानि कि इस 18 स्तापदी के अंत में और 19 स्तापदी के प्रारंभ में इस टाइप के नोबल जो थे वो बहुत ज़्यादा परसीद हुए थे तो अगर आप school lecturer की त्यारी कर रहे हैं आपको literary form पढ़ना है तो आप पिछले वीडियो भी जाकर देखें जा हमने एलिजी, एपिक, सौनेट, ओर्ड, बैलड, एलिगरी पर भी वीडियो बनाए हैं और अब आ रही आती है इन्ही सातों literary form के अपर questions की तो next video में हम इनके अपर questions के अपर discussion करेंगे इनसे related विभिन परती परिक्षा में, शिक्षक परती परिक्षा में कौन कौन से questions आये हैं उन questions के अपर अगले वीडियो में discussion करेंगे तो मिलते हैं next video में